नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, विश्व की one of the fastest supersonic cruise missile BrahMos ने रिसेंटली यहाँ पे एक टेस्ट फायर किया जो कि सक्सेसफुल रहा। एंड द रीज़न कि ये वाला जो टेस्ट फायर है ये स्पेशल है बिकॉज इसमें भारत ने अपने ही इंडिजिनसली बनाए हुए पार्ट्स का इस्तेमाल करते हुए इस फ्लाइट टेस्ट को सक्सेसफुली एग्जीक्यूट किया। एंड यहाँ पर ये वाला जो टेस्ट फायर है इसकी टाइमिंग भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरीके से ये वाला जो टेस्ट फायर है ना केवल हमारी इकोनॉमी के लिए बल्कि हमारे डिफेंस सेक्टर के लिए भी किस तरीके से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। Also we would like to tell you about certain things जो कि BrahMos के बारे में आपको मालूम होनी ज़रूरी है। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप जिसको कि आप लोग गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, इस ऐप पे UPSC पास्ट ईयर Prelims के डिस्कशन का एक डेडिकेटेड कोर्स लॉन्च किया गया है बहुत ही अलग स्ट्रैटेजी के साथ। इसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को सब्जेक्ट वाइज तैयार किया है। सो, यदि आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं इस कोर्स को ज़रूर बाय कीजिएगा और इसको आप बहुत ही कम समय में ख़त्म भी कर सकते हैं। All right, so before we begin कुछ बेसिक्स की बात करते हैं। जो BrahMos की मिसाइल है, सबसे पहले तो ये एक मीडियम रेंज मिसाइल है। मीडियम रेंज मिसाइल यानी कि इसकी जो रेंज है वो लगभग 300 से 500 किलोमीटर के अंदर फॉल करती है। उसके बाद ये एक रैमजेट मिसाइल है एंड सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। सुपरसोनिक कहने का मतलब बेसिकली साउंड ऑफ स्पीड के हिसाब से यहाँ पर इसको सुपरसोनिक, सबसोनिक या हाइपरसोनिक का दर्जा दिया जाता है। I will talk about what is the meaning of super, hyper and subsonic further in the lecture, ठीक है। And very very important to note कि BrahMos जो है इसको आप किसी भी प्लेटफॉर्म से लॉन्च कर सकते हैं, भले वो सबमरीन हो, भले वो शिप्स हो, भले वो एयरक्राफ्ट हो, भले वो लैंड हो। यहाँ पर यदि आप इसके बारे में और जानकारी लेना चाहते हैं तो BrahMos के नाम से वेबसाइट है जिसको आप जाके देख सकते हैं, जिसमें बताया गया है किस तरीके से ship based weapon complex system है BrahMos का, लैंड बेस्ड सिस्टम है, एयर लॉन्च वेपन सिस्टम है, even submarine based weapon system है। So this is a missile जो कि बहुत ही वर्सेटाइल है, आप किसी भी प्लेटफॉर्म से इसको यहाँ पे लॉन्च कर सकते हैं, राइट। एंड इसके पास एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, it is one of the fastest supersonic cruise missiles in the world. यही नहीं, यूएसए की one of the fastest missile जिसको कि आपने शायद सुना भी होगा हारपून के नाम से, उसको भी ये आसानी से पीछे छोड़ देती है। Now it is a joint venture between Russia and India. काफ़ी लंबे समय पहले रशिया और इंडिया के बीच में इसको लेकर जॉइंट वेंचर साइन किया गया था। इंडिया की यहाँ पे जो एजेंसी इसमें मिली हुई है that is DRDO। And यहाँ पे BrahMos का जो नाम है ये असल में दोनों देशों की दो नदियों से मिलकर बना है, इंडिया की ब्रह्मपुत्रा एंड रशिया की मोस्कोवा। सो ब्रह्मपुत्रा का ब्र एंड मोस्कोवा का मोस, जिससे, जिसकी वजह से यहाँ पे नाम पड़ा है ब्रह्मोस का। खैर, यहाँ पर अगर आप देखें जो ब्रह्मोस की मिसाइल है, it is a prime precision strike missile and it is used by all three forces, भले वो आर्मी हो, भले वो नेवी हो, भले वो एयरफोर्स हो। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख भी सकते थे कि depending on the various platforms it is being used, उसी हिसाब से यहाँ पर उसी तरीके की सेना यहाँ पे इसको इस्तेमाल करती है। नाउ BrahMos के साथ भारत के पास निर्भय मिसाइल भी है और आकाश मिसाइल भी है। ये तीनों मिसाइल्स मिला करके भारत की जो वेपन की डेटरेंस की क्षमता है उसको बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। ऑल्सो यहाँ पर ब्रह्मोस जो है वो स्पेशल इसलिए भी मानी जाती है because देखिए कुछ साल पहले की बात है जब इंडिया एमटीसीआर का हिस्सा नहीं था। MTCR stands for missile technology control regime, right. जब तक इंडिया एमटीसीआर का हिस्सा नहीं था तब तक ब्रह्मोस की जो रेंज थी इसके ऊपर एक स्टॉप लगाया हुआ था कि आप 300 किलोमीटर से ज़्यादा रेंज वाली ब्रह्मोस को इंडिया में नहीं बना सकते हैं because India is not a part of MTCR। लेकिन 2018 में जब ये बड़ा फैसला आया कि इंडिया एमटीसीआर का हिस्सा हो चुका है, उसके बाद इंडिया ने यहाँ पर ये फैसला भी ले लिया था कि हम ब्रह्मोस की रेंज को बढ़ाएंगे। आज की डेट में ब्रह्मोस की जो एवरेज रेंज है it is approximately 450 kilometres. So BrahMos इस वजह से भी स्पेशल है कि इसकी रेंज काफ़ी ज़्यादा है, प्लस साथ में क्योंकि BrahMos सुपरसोनिक भी है एंड यहाँ पे एक्सपर्ट्स का ये भी मानना है कि ब्रह्मोस कुछ ऐसे काम कर सकती है जहाँ पे दूसरी मिसाइल्स नाकामयाब रहती हैं। It can take down terror camps और hideouts even in the mountain areas where natural protection makes any other offensive action almost ineffective, right. Also on a separate note, यहाँ पे अगर आपको ब्रह्मोस 2 को लेके कुछ डाउट है, सो ब्रह्मोस 2 भी इंडिया डेवलपमेंट में चल रही है इंडिया में, एंड माना जा रहा है कुछ ही साल में ब्रह्मोस 2 भी डेवलपमेंट में जो चल रही है वो फाइनली प्रोड्यूस हो जाएगी। ब्रह्मोस 2 की खास बात क्या है, ये सुपरसोनिक की बजाय ये हाइपरसोनिक मिसाइल है। इस पर्टिकुलर दृश्य से आप देख सकते हैं subsonic, transonic, supersonic and hypersonic. So hypersonic basically जिसमें आपकी जो मैक नंबर है 5 से भी ज़्यादा क्रॉस कर जाता है उसको हम हाइपरसोनिक कहते हैं। इसमें ये माना जा रहा है ब्रह्मोस 2 की जो स्पीड होगी it will be approximately Mach 7 to Mach 8, right. खैर, coming back to the BrahMos 1 missile, तो ब्रह्मोस की जो ये खास बात थी इसको लेके ये फिर से सुर्खियों में इसलिए आई because यहाँ पर डीआरडीओ ने इसकी सक्सेसफुल फ्लाइट टेस्टिंग करी of BrahMos supersonic cruise missile. But again the reason it came into the highlights is because यहाँ पर इसमें ब्रह्मोस मिसाइल में जो रिसेंटली टेस्टिंग की गई थी इसमें भारत ने इंडिजिनस बूस्टर और एयर फ्रेम का इस्तेमाल किया था। सो, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था, BrahMos मिसाइल जो है वो एक जॉइंट वेंचर के थ्रू बनी है इंडिया और रशिया के बीच में, जिसके चलते कई सारे इसके जो पार्ट्स थे या सब पार्ट्स थे वो रशिया से भी आते थे। लेकिन यहाँ पर पहली बार इंडिया ने indigenous booster and air frame का इस्तेमाल करते हुए, यहाँ पर कंप्लीटली होममेड पार्ट्स का इस्तेमाल करते हुए BrahMos मिसाइल की टेस्टिंग की है। इसीलिए बहुत बड़ी उपलब्धि है भारत के लिए। एंड इसी मौके पर हमारे रक्षा मंत्री ने भी कॉन्ग्रेचुलेट किया डीआरडीओ इंडिया को एंड BrahMos मिसाइल को भी, राइट। सो यहाँ पर इसकी जो टेस्टिंग हुई थी, इसकी टेस्टिंग हुई थी ओडिशा के चांदीपुर के टेस्ट रेंज से। चांदीपुर कहाँ पर लोकेटेड है? Chandipur is somewhere over here, ये एक बीच एरिया है and the district of Chandipur is Balasore या फिर इसको बालेश्वर के नाम से भी जानते हैं। सो, यहाँ पर जो इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज है भारत की, वहाँ पर से इसकी टेस्टिंग हुई थी एंड बहुत ही बढ़िया टेस्टिंग हुई थी। आप इसकी वीडियो भी जाके देख सकते हैं, BrahMos की वेबसाइट पर अवेलेबल है, right. Now why is this special? ये स्पेशल है दो तीन कारणों की वजह से। सबसे पहले तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं हमारी अर्थव्यवस्था के लिए, सो मेक इन इंडिया का बूस्ट जो कि हम काफ़ी लंबे समय से देने की कोशिश कर रहे हैं, वो finally starting to show some colours, right. यहाँ पर हमारी इकोनॉमी के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है because यहाँ पर जो बूस्टर इस्तेमाल किया गया वो भी इंडिजिनस था, जो एयर फ्रेम इस्तेमाल किया गया वो भी इंडिजिनस था, और कई सारे और सब सिस्टम्स भी यहाँ पर जो इस्तेमाल किए गए वो भी भारत के अंदर ही बनाए गए थे। So we can say it is one more major step in enhancing the indigenous content in India. Secondly, आपको याद होगा हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने अगस्त 15 की स्पीच में कहा था कि India now wants to shift from make in India to make for the world. So यहाँ पर इंडिया कुछ समय में माना जा रहा है कि इंडिया BrahMos को एक्सपोर्ट भी करेगा। नाउ अगर आप देखिए काफ़ी सारा कंटेंट यहाँ पर इंडिजिनस बनाया जा रहा है, तो इसका जो एक्सपोर्ट है वो भी इंडिया के लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। Not only for our current account deficit, बल्कि हमारी स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप भी काफ़ी सारे देशों के साथ यहाँ पे सिग्निफिकेंटली इंप्रूव कर सकती है अगर हम उनको डिफेंस के क्षेत्र में एक्सपोर्ट करते हैं। सो, कई सारे देश ऐसे हैं जिन्होंने यहाँ पे रुचि दिखाई है, they want to have defence ties with India, specially with regards to BrahMos, which includes Brazil, Chile, Philippines, South Korea, Algeria, Greece, South Africa, Malaysia, Thailand, Egypt, Singapore, Bulgaria and so many other countries जो कि BrahMos को लेकर यहाँ पे इंटरेस्टेड हैं। एंड हाल ही में यहाँ पर अगस्त 25 की न्यूज़ आप देख सकते हैं जब ये कहा गया था कि इंडिया फाइनली BrahMos मिसाइल को भेजने वाली है only to friendly nations, right. And lastly ये पर्टिकुलर टेस्ट की जो टाइमिंग है ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी आपको मालूम होगा भारत और चाइना के बीच में चल रहा है सीमा पे गतिरोध, जिसको लगभग 5 महीने हो चुके हैं। एंड अब यहाँ पर इस टाइम पे टेस्टिंग करना बेसिकली एक तरीके से इंडिया का अपनी एयर पावर को शोकेस करने के बराबर है। सो BrahMos की जो मिसाइल है it is not only deployed in Ladakh but also in Arunachal Pradesh, जिसके तहत हम चाइना को यहाँ पे एक सिग्नल भी भेज सकते हैं that we are air ready when it comes to BrahMos missile. So as you can see, BrahMos, Akash and Nirbhay, India rolls out its missiles to counter Chinese threat. So I would like to conclude by saying कि काफ़ी अच्छी चीज़ है हमारे डिफेंस सेक्टर के लिए एंड हमारी यहाँ पर स्ट्रैटेजिक एडवांटेज के लिए। On that note, I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.